नमस्कार सातियों मेरे यूट्यूब चैनल आधरस पंचायत में आपका स्वागत है मेरे चैनल को अधिक सरी सस्क्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे नए यूडे के नोटिफिकेशन मिलते रहे आपको पता है दोस्तो मेरा यूट्यूब चैनल आधरस पंचायत है जिसमें मैं सासन की विभिन महतोपूर्ण नई नई योजनाव के आपको जानकारी ओपडेट साजा करता हूँ इसी करम में आज हम मुख्यमंत्री जन कर लें संबल योजना 2.0 में आनलाइन आवेदन किस प्रकार करते हैं इसके बारे मैं आपको बताऊंगा चलि देखते सुरू करते हैं यह देखी दोस्तों यह संबल 2.0 की वेबसाइट है आपको सरच करना है Google में संबल संबल योजना जैसे आप संबल योजना टाइप करेंगे पहली वेबसाइट आएगे mp.government.in symbol.mp.government.in इस पर आप क्लिक करेंगे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका मुख्य प्रस्ट open हो जाएगा यह इसमें लिखा है यह पंजे ने तो आवेधन करें आप इस पर क्लिक करेंगे जैसे आप क्लिक करेंगे इस पर यह आपको इसमें समगर आइडी नव अंको की मेंबर आइडी सोयम की आइडी डालना है फिर उसके बाद यह आपको आट अंको की परिवार आइडी डालना है और केपचा डालके आपको समगर पर खोजे चले मैं एक समगर आइडी डालके आपको बताता हूं यह मैंने मेंबर आइडी और परिवार आइडी फेमिली आइडी डाल दिये आपको संबल योजना में आवैदन करने से पूर वो अपनी समगर आइडी में KYC करना अनिवार है आप पहले KYC करवा ले मेरा KYC पर भी मेरे चैनल पर प्लेलिस्टे में एक वीडियो है KYC कैसे करें वो आप देख सकते हैं यह मैंने समगर आइडी परिवार आइडी आप देखते हैं आगे बढ़ते हैं समगर खोजे पर आप क्लिक करेंगे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास एक ही मेसेज आ जाएगा कि प्रिया वैदर आपकी KYC की जानकारी प्राप्त हो प्रविष्टगर पंजयन पूर्ण करें आब इस पर आपको ओके पर क्लिक करना है आप जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे आपके समने नया पेज आएगा जहांपर जहांपर लिखा आवेदिका का आधार आधार नमबर लिखा होगा समगर आइड़ी आवेदक का नाम आएगा पीता का नाम आएगा, मा का नाम आएगा, मेल फिमेल आएगा, आवेदक की जन्म तारिक आएगी, जाती ओबी से आएगी, उसके बाद ये देखे, आवेदक का पता आजाएगा, जिला, जन्पद, ग्राम पंचयत, पीन कोड, पीर ये देखे, अन्य विवरण, अन्य विवरण में आपको यहाँ पर आवेदक का प्रकार, आपको सिलेक्ट करना है, सबसे पहला ही असंगटित्स रमिक, फिर आपको सिक्षिया, आप जहाँ तक भी आप पढ़े हैं, प्राइमरी, मिडिल, स्कूल, हाई, स्कूल, हाई, सेकंडरी, इसपर आपको क्लिक करना है, इसके बाद नियोजन वेवसा है, मतलब आप जो भी काम करते हैं, उसको सिलेक्ट करना है, देखे, जैसे क्रसी में नियोजन, जो भी क्रसी में नियोजन क्रसी में काम करते हैं जिनकी क्रसी भूमी धाई एकर एक हिक्टेर से कम है वो आविधन कर सकते हैं आप खेती में काम करते हैं क्रसी में तो इस पर क्लिक करना है दूर डेरी में काम करते हैं तो दो नंबर मशली पालन में नियोजन तीन वानेकी में चार, रेसम, लाइट, मतिगा का भवन, पत्थर, सड़क, गिट्टी आदी ये जो काम करते हैं आप 6 सिलेक्ट करें पत्थर तोड़ने काम करते हैं तो 7, पकीड, भट्टे का कारी करते हैं तो 8 सिलेक्ट करें एसे ही प्रकार कि आप जो भी काम करते हैं वो आपको सामने ये slide open होगी सिलाई में नियोजन जो भी महिला हैं सिलाई का काम करती है वो इस पर टिक करें सुगर अगरती बनाने वाले जो काम करते हैं वो इस पर क्लिक करें जो भी आप काम करते हैं 38 प्रकार की स्रेणिया है जो मैंने इसके संबंद में मेरा एक वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं देखिए मैंने जैसे सिलेक्ट किया है सिलाई में नियोजन इसके बाद आपको यह क्या आप आय कर दाता है नहीं सिलेक्ट करना है आपकी में डालेंगे फिर नीचे आएगा क्रमांक परिवार आईडी आपके घर में जित्ते भी सदस से सब के नाम आ जाएंगे समगर आईडी आजाएगी जन्मतिति आ जाएगी परिवार मुक्या से संबंद आ जाएगा उसके बाद में आपको तीन चेक बाक्स बने हैं मैं घुसना करता हूं करती हूं कि जन करने पात्रता हूं किसी सास्की कर्मचारी में और मेरे पतनी नहीं है सपत पूत्रे सपत पूर्वक कतन करता हूँ यह तीनों चेक बिंदू पर आपको ठीक लगाना है उसके बाद आवेदन सररक्सित करे पर क्लिक करना है जैसे आप पर इस पर क्लिक करेंगे आपके बास यह देखिए सक्सेस का मेसेज आ जाएगा सक्सेस का ये मेसेज आ गया है आपका अवेदन ग्राम पंचायत में सेंड कर दिया जाएगा जहां से आपको जहाच होगी उसके बाद ये आपका कार्ड जनरेट हो जाएगा कार्ड कैसे डाउनलोड करते हैं इसके लिए मेरा एक वीडियो है मेरी प्लेलिस्ट में संबल योजना 2.0 के नाम से बनी है आप वहाँ जाकर आप देख सकते हैं अगर है मेरा वीडियो अच्छे लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद